एक बार राजा की बेटी अचानक बीमार पड़ गई। बहुत से वैद्य बुलाए गए पर कोई भी फायदा नहीं हो रहा था। राजा अपनी बेटी के लिए बहुत ही परेशान हो रहा था बिकॉज़ वह ठीक ही नहीं हो रही थी। फिर अगले दिन छोटा भीम और उसके कुछ दोस्त आ गए। राजा ने सारी बात बताई। छोटा भीम राजा की बातें सुन रहा था और राजा से कहा कि आप चिंता न करें, हम राजकुमारी का इलाज जल्दी ही ढूंढ लेंगे। फिर छोटा भीम पहाड़ी बाबा के पास गया और कहा कि आप कुछ कीजिए जिससे राजकुमारी की तबीयत ठीक हो जाए। पहाड़ी बाबा ने अपनी आंखें बंद की और कुछ देर बाद बोले कि राजकुमारी पर उस जादूगरनी ने कुछ जादू किया है जिससे वह बीमार हो गई। भीम से बाबा ने कहा कि अगर तुम उस जादूगरनी का एक बाल लेकर उस झरने में डाल देंगे तो राजकुमारी ठीक हो सकती है। पहाड़ी बाबा से भीम ने पूछा कि कुछ ऐसा उपाय बातें की जिससे मैं जादूगरनी को दिखी न दूं और बाल को आसानी से लेकर आ जायूं। बाबा ने कहा कि ऐसा तो हो नहीं सकता, बट तुम कुछ देर के लिए गायब हो सकते हो पर बाद में फिर से दिखाई देने लगोगे, इसलिए बड़ी ध्यान से तुम्हें वो बाल लाना होगा। फिर पहाड़ी बाबा की बात सुनकर छोटा भीम बाल लेने के लिए जादूगरनी की गुफा में चला गया। जादूगरनी सोई हुई थी। भीम के लिए ये बहुत ही अच्छा मौका था जिससे वो बाल को जल्दी से लेकर आ जाए। पर गुफा के अंदर एक अनजान आदमी भी था जो एक मूर्ति में छिपा हुआ था और वहीं से सब कुछ देख रहा था। उससे बचकर ही भीम को बाल लेकर आना था। भीम ने बाबा का जादुई कपड़ा पहना और जादूगरनी की ओर बढ़ने लगा और जैसे ही बाल को खींचा तो जादूगरनी की नींद खुल गई और वह देखने लगी कि कौन है, पर जादुई कपड़े के वजह से उसे कुछ भी दिखाई नहीं दिया और उसने अपने पहरेदार से पूछा कि कोई यहाँ पर आया है। पहरेदार ने मना कर दिया बिकॉज उसके वहाँ कोई भी नजर नहीं आ रहा था। भीम जादूगरनी का बाल लेकर झरने के पास गया और मंत्र बोला। उसके बाद बाल को झरने में डाल दिया। जैसे ही बाल झरने में गिरा और कुछ ही देर बाद राजकुमारी ठीक हो गई और राजा को बहुत ही खुशी हुई। अब राजकुमारी ठीक हो गई थी। राजा ने भीम को बुलाया और कहा कि तुम बहुत अच्छे हो, तुम्हारी वजह से राजकुमारी ठीक हो गई। भीम ने कहा कि हम आपकी सेवा में हमेशा तैयार रहते हैं। छोटे भीम को राजा ढूंढ रहे थे। छोटा भीम अभी राजा को नहीं मिला था। राजा ही सोच रहे थे कि छोटा भीम कहाँ पर चला गया है। इसी वजह से राजा परेशान हो रहे थे। राजा को छोटे भीम की बहुत जरूरत थी। राजा ने सैनिक को बुलाया और कहा कि छोटा भीम को जल्दी ही ढूंढ कर लेकर आओ।
मुझे उससे बहुत ज़रूरी काम है। सैनिक छोटे भीम को ढूँढने के लिए चला जाता है। राजा को उसकी बहुत अधिक ज़रूरत थी। महल वापस आता है तो छोटा भीम भी साथ में होता है। राजा कहते हैं कि तुम कहाँ पर चले गए तो मुझे तुम्हारी बहुत ज़रूरत है। छोटा भीम कहने लगा कि अगर आपको मेरी ज़रूरत है तो आप मुझे कभी भी बुला सकते हैं, मैं आ गया हूँ। अगर आपको कोई परेशानी है तो मुझे बता सकते हैं। राजा कहने लगे कि मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। छोटा भीम अब इस बात को समझ गया था, बट वह उस आदमी को कैसे पकड़ पाएगा, इसलिए वह उस महल में रुकना चाहता था जिससे कि सभी पर वह नजर रख सके, उसके बाद उस आदमी को पकड़ सके जिसने यह काम किया है। रात बहुत अधिक हो गई थी। छोटा भीम महल में घूम रहा था बिकॉज उसे उस आदमी की तलाश थी जिसने महल में रुककर राजा की सारी जानकारियों को बाहर भेजा था। कुछ समय बाद छोटा भीम देखता है कि एक आदमी राजा के कमरे के पास घूम रहा है। उसे इस बात की बिल्कुल भी खबर नहीं थी कि छोटा भीम उसे देख रहा है, इसलिए वह देखना चाहता था कि आदमी क्या कर रहा है। कुछ समय बाद आदमी एक कमरे में जाता है जिसमें सभी दस्तावेज रखे हुए थे। उसके बाद उन्हें वह लेने की कोशिश करता है। छोटा भीम समझ जाता है कि यही वह आदमी है जो हमारी सारी जानकारियां को बाहर भेज रहा है। कुछ समय बाद राजा भी जाग जाते हैं और छोटा भीम और राजा दोनों साथ में आते हैं। उसको भी पकड़ लिया जाता है। इस तरह छोटे भीम ने इस समस्या को दूर कर दिया था जिससे कि राजा बहुत परेशान लग रहे थे। राजा ने कहा कि मैं जानता हूँ कि छोटा भीम बहुत सारी चीजें आसानी से कर सकता है, इसलिए मैंने तुम्हें यहाँ पर बुलाया है। छोटा भीम ने कहा कि आप चिंता नहीं करें, आपकी सारी समस्याओं को दूर करने के लिए हमेशा आपकी बात मानता रहूंगा। और इस तरह परेशानी दूर हो गई थी और छोटा भीम अपने घर वापस चला गया था। राजा ने उसे बहुत अधिक इनाम दिया बिकॉज उसने उनकी समस्याओं को दूर कर दिया था। अगर आपको यह स्टोरीज पसंद है तो आगे भी शेयर कर।